तो जय हिंद दोस्तों, आपका अपने चैनल SKM study पर एक बार फिर से स्वागत है। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर है। यहाँ पर देखिए, हम आपको वादा दिला चुके हैं कि आपको हम 95 प्लस दिलाने वाले जो प्रश्न हैं, जो प्रश्न है आपको उन प्रश्नों की बात करेंगे यहाँ पर और अच्छी तरीके से हम आपको समझाने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर देखिए, रसायन विज्ञान की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? रसायन विज्ञान की बात करेंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके लिए होंगे उन प्रश्नों की बात करेंगे, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट्स हमारे साथ नए जुड़ेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देंगे, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा लेंगे ताकि जो वीडियो की नोटिफिकेशन होगी आपके स्क्रीन पर तुरंत ही पहुंच जाए। और साथ ही साथ मेरे प्यारे बच्चों, आपको पीडीएफ्स भी प्रोवाइड करेंगे। पीडीएफ्स कहाँ मिलेगी? SKM study, कहाँ पर? SKM study का जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है वहां पर आपको इसकी पीडीएफ्स मिल जाएंगी, तो वहां से जाकर के आपको पढ़ लेना, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो आपको ऐसे क्वेश्चंस को पढ़ते रहना है और अपनी तैयारी को बनाए रखना है। तो ये क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। और इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि आप एग्जाम में हर साल पूछा जाता है और इससे रिलेटेड तो क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाता है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, शून्य कोट की अभिक्रिया। क्या कह रहा है, शून्य कोट की अभिक्रिया से क्या तात्पर्य, क्या समझते हैं या क्या तात्पर्य है। पहला क्वेश्चन हो जाएगा। उदाहरण द्वारा समझाइए, इसके वेग स्थिरांक का व्यंजक लिखिए। उदाहरण द्वारा इसको समझाना है और इसके वेग स्थिरांक का व्यंजक लिखना है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए। तो चलिए, शून्य कोट की अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो शून्य कोट की अभिक्रिया किसे कहते हैं? वह अभिक्रिया, वह अभिक्रिया जिसकी प्रगति में, क्या, जिसकी प्रगति में यानी कि जिसको बढ़ने में अभिकारक के किसी भी अणु का, जो अभिकारक का कोई भी अणु है, तो देखिए एक तरीके से आपको मान लीजिए, जिसे मान लीजिए कोई अभिक्रिया इधर एक्स हो रही है, इधर मिलकर तीर के आगे वाई लग रहा है, ठीक है, तो ये हमारा क्या होता है, अभिकारक होता है। क्या होता है, अभिकारक होता है। और इधर जो होता है हमारा उत्पाद बनता है। क्या बनता है, उत्पाद बनता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है, ठीक है। तो वह अभिक्रिया जिसकी प्रगति में अभिकारक के किसी भी अणु का सांद्रण परिवर्तित नहीं होता है, अर्थात जिसका वेग स्थिरांक, वेग अभिकारक के साथ सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है, शून्य कोट की अभिक्रिया कहलाती है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आपको याद कर लेना है, ठीक है। अर्थात जिसका वेग अभिकारक के, जिसका वेग अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता, जो अभिकारक का सांद्रण है उस पर निर्भर नहीं करता है, वह क्या कहलाती है, शून्य कोट की अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो वेग स्थिरांक क्या, देखिए वेग स्थिरांक तथा साम्य स्थिरांक में अंतर स्पष्ट करना है, ठीक है। किसमें, वेग स्थिरांक तथा साम्य स्थिरांक में हमें क्या करना है, अंतर स्पष्ट करना है। तो इसको अच्छी कैसे करेंगे, देखेंगे वेग स्थिरांक अभिकारक पदार्थों की इकाई सांद्रता पर, यानी जो वेग स्थिरांक है वह अभिकारक पदार्थों की, जो अभिकारक पदार्थ है, ठीक है, अभिकारक पदार्थों की इकाई सांद्रता पर, कहां पर, इकाई सांद्रता पर होने वाली अभिक्रिया की गति को कहते हैं। कहने का मतलब जो हमारा वेग स्थिरांक है वो अभिकारक पदार्थों की जो इकाई सांद्रता होती है, इकाई सांद्रता पर होने वाली अभिक्रिया की गति को कहते हैं, ठीक है। और जबकि साम्य स्थिरांक जो होता है उत्क्रमणीय अभिक्रिया में अग्र अभिक्रिया के वेग स्थिरांक पर विपरीत क्रिया के साम्य स्थिरांक का अनुपात होता है। कहने का मतलब कि जबकि जो साम्य स्थिरांक है क्या होता है, उत्क्रमणीय अभिक्रिया में, ठीक है, वेग स्थिरांक क्या होता है, जो इकाई सांद्रता होती है, यानी कि एक बार अभिक्रिया हो गई वहां पर नहीं होता है वेग सांद्रता, ठीक है। अगर हम साम्य स्थिरांक की बात करें तो उत्क्रमणीय अभिक्रिया में अग्र अभिक्रिया के वेग स्थिरांक, किसका, अग्र अभिक्रिया के वेग स्थिरांक तथा विपरीत क्रिया के साम्य स्थिरांक का अनुपात होता है, ठीक है। तो विपरीत क्रिया क्या होता है, साम्य स्थिरांक का क्या होता है, अनुपात होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी है। प्रथम कोट की एक अभिक्रिया में, अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। देखिए क्वेश्चन क्या करा है कि प्रथम कोट की अभिक्रिया, प्रथम कोट की एक अभिक्रिया में, ठीक है, तो प्रथम कोट की एक अभिक्रिया में 50 सेकंड में, कितने में, 50 सेकंड में पदार्थ की सांद्रता, जो पदार्थ की सांद्रता है प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। जो पदार्थ की सांद्रता है वो प्रारंभिक सांद्रता कितनी रह जाती है, आधी रह जाती है। इसके वेग स्थिरांक की गणना कीजिए। क्या करना है, इसके वेग स्थिरांक की गणना करना है, ठीक है। तो यहाँ देखिए प्रथम कोट की अभिक्रिया की बात करेंगे तो प्रथम कोट की अभिक्रिया के लिए क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, के बराबर कितना होता है, point six nine three two upon T half, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए टी हाफ कितना दे रखा है, पचास सेकंड दे रखा है, ठीक है। तो पचास सेकंड दे रखा है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ से अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो point six nine three two upon five into ten की पावर माइनस टू, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, one point three eight into ten की पावर माइनस टू सेकेंड, ठीक है। इनवर्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कासियस, क्या कासियस पर्पिल क्या है, जो कासियस पर्पिल होता है वह क्या है, आप कैसे प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो कासियस पर्पिल क्या होता है, आप इसे कैसे प्राप्त करेंगे, इसके बारे में आपको लिखना है। तो आरिक क्लोराइड विलयन का, क्या आरिक क्लोराइड विलयन का स्टैनस क्लोराइड विलयन द्वारा, जो हमारी आरिक क्लोराइड विलयन है, ठीक है, तो आरिक क्लोराइड विलयन का स्टैनस क्लोराइड किसके साथ, स्टैनस क्लोराइड विलयन द्वारा अपचयन करने पर, जो अपचयन इसका करेंगे तो बैगनी रंग का गोल्ड सॉल बनता है। क्या बनता है? बैगनी रंग का क्या बनेगा? गोल्ड सॉल बनता है, जिसे कॉसियस पर्पल कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉसियस पर्पल कहते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, two A U C L three क्या हो जाएगा? Two A U C L three plus three S N C L two क्रिया करेगा तो क्या बनाएगा? Two A U plus three S N C L two क्या बनाएगा? टू ए यू, ठीक है, two A U plus three S N C L two बनाएगा। और पुनः इसी क्रिया करेंगे S N C L four plus two H two O से, तो क्या बनेगा? S N O two plus four H C L बनेगा। क्या बनेगा? एस एन ओ टू और फोर एच सी एल बनेगा, ठीक है। ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, उसको भी अच्छी तरीके से सॉल्व करते हैं। पेप्टीकरण की क्रिया, जो पेप्टीकरण की क्रिया होती है, पेप्टीकरण की क्रिया को एक उदाहरण द्वारा समझाइए। जो पेप्टीकरण की क्रिया है इसको उदाहरण द्वारा आपको समझाना है, तो ध्यान दीजिएगा। जो पेप्टीकरण की क्रिया होती है, पेप्टीकरण की विधि, जो पेप्टीकरण की विधि है स्कंदन के विपरीत है। किसके विपरीत होती है? स्कंदन के विपरीत है। इसमें ताजे बने अवक्षेप को, किसको? इसमें जो ताजे बने अवक्षेप को किसी वैद्युत अपघट के, क्या ये इसका, इसका जो ताजा बना हुआ अवक्षेप होता है किसी वैद्युत अपघट के तनु विलयन के साथ, पतला जो विलयन है विलयन के साथ हिलाने पर कोलाइडी विलयन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होगा? कोलाइडी विलयन प्राप्त होता है। जैसे फेरिक हाइड्रोक्साइड के ताजे अवक्षेप में, किसमें? फेरिक हाइड्रोक्साइड के ताजे अवक्षेप में फेरिक क्लोराइड का विलयन मिलाने पर लाल रंग का एफ ई ओ एच का होल थ्राइस का कोलाइडी विलयन बनता है, ठीक है। किसका? यानी F E O H whole thrice का कोलाइडी विलयन बनता है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, नैनो पदार्थ किसे कहते हैं? नैनो पदार्थ किसे कहते हैं इसके बारे में आपको हम अच्छी तरीके से बताएंगे। तो ऐसे पदार्थ, ऐसे पदार्थ जिसका आकार, जिसका आकार एक से सौ नैनो के अंतर्गत होता है, यानी कि एक से सौ का मतलब होता है नैनोमीटर पर पैमाने पर क्या होता है कि इसकी मान जो होता है इसके आधारित होता है, ठीक है। तो के अंतर्गत होता है नैनो पदार्थ कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? नैनो पदार्थ क्या कहलाते हैं? जिसका आकार क्या होता है, एक नैनोमीटर बराबर कितना होता है, अगर हम बात करें तो टेन की पावर माइनस नाइन मीटर होता है। ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ से एक से सौ तक हम लेंगे, ठीक है, तो क्या कहलाते हैं? पदार्थ कहलाते हैं, ठीक है। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है, बहुत बार एग्जाम में हुआ प्रश्न है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। डायलिसिस यानी कि अपोहन किसे कहते हैं, ठीक है। तो अपोहन की बात करेंगे, अपोहन किसे कहते हैं, तो यह विधि, यह विधि इस तथ्य पर आधारित है, जो विधि है इस तथ्य पर आधारित है कि घुलित पदार्थों के अणु, जो घुलित पदार्थ होते हैं, एक तरीके जो घुले होते हैं एक दूसरे में ना, जो कि किसी पदार्थ में डालने पर वो आसानी से, जैसे चीनी को पानी में डाल दीजिए तो पानी में चीनी को डाल दीजिए तो आसानी से घुल जाती है। तो घुलित पदार्थों के अणु व आयन चर्म पत्र झिल्ली में से सफलतापूर्वक विसरित हो जाते हैं। जो चर्म पत्र झिल्ली होती है उससे क्या होते हैं, सफलतापूर्वक क्या हो जाते हैं, विसरित हो जाते हैं। जबकि कोलाइडी कण, जो कोलाइडी कण होते हैं उसमें से विसरित नहीं हो पाते या कठिनाई से विसरित होते हैं। जो कोलाइडी कण होते हैं उसमें से विसरित नहीं हो पाते हैं या कठिनाई से विसरित होते हैं, ठीक है। और देखिए चर्म पत्र झिल्ली द्वारा, किसके द्वारा, चर्म पत्र झिल्ली द्वारा कोलाइडी विलयन में घुलित पदार्थों को, यानी चर्म पत्र जो झिल्ली होती है, झिल्ली द्वारा कोलाइडी विलयन में घुलित पदार्थों को पृथक करने की विधि को अपोहन कहते हैं। क्या कहते हैं, डायलिसिस कहते हैं या अपोहन कहते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही मतलब फिगर द्वारा आपको समझाएंगे कि इसमें क्या क्या चीजें दी गई हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि चर्मपत्र झिल्ली द्वारा कोलाइडी विलयन में घुलित पदार्थों को पृथक करने की विधि को क्या कहते हैं, अपोहन कहते हैं, ठीक है। यहाँ से देखिए चर्मपत्र जो झिल्ली होती है, चर्मपत्र झिल्ली से बनी एक थैली या जो चर्मपत्र झिल्ली होती है, झिल्ली से बनी एक थैली या किसी बेलनाकार पात्र जिसे अपोहक कहते हैं, ठीक है। यानी कोई हमारी चर्मपत्र झिल्ली है या किसी बेलनाकार पात्र में जैसे अपोहक कहते हैं, में कोलाइडी विलयन भरकर उसे बहते जल में निलंबित करते। देखिए ये हमारी क्या है, चर्मपत्र की झिल्ली है, ठीक है। इसमें हम क्या कर देते हैं कि अपोहक कहते हैं एक तरीके से इसको, ठीक है। कोलाइडी विलयन भरकर इसमें हम क्या करते हैं, कोलाइडी विलयन भर देते हैं और इसमें क्या करते हैं, उसमें उसमें निलंबित कर देते हैं, ठीक है। आगे चलिए, ये देखिए हमारी क्या है, चर्म झिल्ली होगी, यहाँ से जल बाहर निकलेगा, यहाँ से जल अंदर जाएगा और ये हमेशा घूमता रहेगा, ठीक है। तो ये कोलाइडी जो कण है वो बाहर आ जाते हैं, अशुद्धि कण जो होते हैं कोलाइडी कण इसी में रह जाते हैं और अशुद्धि कण क्या होते हैं, बाहर आकर रुक जाते हैं, ठीक है, और जल के द्वारा बाहर निकल जाते हैं। चलिए आगे आपको बताते हैं। इसमें देखिए कोलाइडी विलयन में उपस्थित घुलित पदार्थ के कण, जो कोलाइडी विलयन है, कोलाइडी विलयन में उपस्थित घुलित पदार्थ के जो कण हैं झिल्ली में से होकर बहते जल के साथ, किसमें से होकर, झिल्ली में से होकर बहते जल के साथ निकल जाते हैं। कुछ दिनों में शुद्ध कोलाइडी विलयन प्राप्त हो जाता है। कुछ दिनों में क्या हो जाता है, शुद्ध कोलाइडी विलयन प्राप्त हो जाता है। अतः कोलाइडी विलयनों के शोधन हेतु, ठीक है, तो अपोहन विधि को प्रयुक्त करते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, स्वर्ण संख्या या इकाई स्वर्णांक की परिभाषा दीजिए। स्वर्ण संख्या या इकाई स्वर्णांक की परिभाषा दीजिए। तो क्या होता है, देखिए रक्षी कोलाइड की शक्ति को, किसको, रक्षी कोलाइड की शक्ति को स्वर्ण संख्या या गोल्ड नंबर से व्यक्त किया जाता है। जो रक्षी कोलाइड होते हैं हमारी, उसको हम क्या कहते हैं, स्वर्ण संख्या गोल्ड नंबर से व्यक्त किया जाता है। स्वर्ण संख्या की जो परिभाषा होती है निम्न प्रकार से दे सकते हैं। कौन सा प्रकार हो सकता है, किसी द्रव स्नेही कोलाइड की, जो किसी मान लीजिए कोई द्रव स्नेही कोलाइड है की स्वर्ण संख्या उसका मिलीग्राम में वह भार है, उसका मिलीग्राम में क्या होता है, वह भार है जो गोल्ड सॉल के, जो गोल्ड सॉल के 10 एम एल में उपस्थित होने पर, किसमें 10 मिलीलीटर में उपस्थित होने पर 10% एन ए सी एल विलयन के, किसके 10% एन ए सी एल विलयन के एक मिली को डालने पर, एक मिलीलीटर में डालने पर शाल के लाल रंग से नीले रंग में परिवर्तित होने को रोक, यानी रोकने, नीले रंग से परिवर्तित होने में, होने को रोकने के लिए पर्याप्त होता है, ठीक है। यानी कहने का मतलब यही है कि ये जो लाल रंग से नीले रंग की होने की क्रिया हो रही है उसको रोक सके, बस यहाँ तक होता है, ठीक है। यहाँ तक उसमें हम क्या रहते हैं, उसकी मात्रा को रखते हैं, ठीक है। स्वर्ण संख्या क्या होता है, रक्षी सॉल की शक्ति व्यक्त करने का प्रतीक है। जो स्वर्ण संख्या होती है वह रक्षी सॉल की शक्ति व्यक्त करने का प्रतीक है। स्वर्ण संख्या जितनी अधिक होगी सॉल की स्कंदन शक्ति उतनी ही कम होगी। कम स्वर्ण संख्या होने पर सॉल की स्कंदन शक्ति अधिक होगी, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों। अगर आपको वीडियो पसंद आती है आप चैनल को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।